हम लोग श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के चौथे अध्याय के ग्यारहवें श्लोक को देख रहे हैं। इससे पहले मैं एक छोटा सा प्रश्न करूंगा, बहुत छोटा सा, माइक लीजिए, समाज आपके पास से पूछ रहा हूँ आपसे। शरण का या आश्रय का क्या अर्थ होता है?
जहाँ पे सुख प्राप्त हो और दुख की निवृत्ति हो।
वेरी गुड, वेरी गुड, बिल्कुल सही उत्तर आपने दिया। मैं जानबूझ के रिपीट करा रहा हूँ। भक्तों की संग की शरण लेने का क्या मतलब है?
भक्तों के संग की शरण लेने का अर्थ है उनके साथ श्रवण कीर्तन करना भगवान के प्रति।
और परफेक्ट, परफेक्ट, सही उत्तर जा रहा है। अब आप ये बताइए कि शरण का क्या अर्थ है? अभी आपने रिपीट किया ना शरण और आश्रय, क्या फिर से रिपीट कीजिए?
शरण का अर्थ है जहाँ पे सुख की प्राप्ति और दुखों की निवृत्ति हो।
सबको सुनाई पड़ रहा है? समझ आ गया? भक्त एक एकदम मैथमेटिक्स की तरह क्वेश्चन बिठाइए। शरण मतलब वो स्थान जहां आपके दुखों की निवृत्ति हो और सुख की प्राप्ति हो। क्लियर? वास्तविक रूप से दुख की निवृत्ति हो और वास्तविक रूप से सुख की प्राप्ति, उसी को सच्चा शरण कहा जाएगा। क्लियर? अब आपने दूसरा डेफिनेशन दिया कि भक्तों की शरण का, का मतलब है कि भगवान के बारे में भक्तों संगत में आकर के श्रवण कीर्तन करना। अब आप ये बताएं कि क्या आप इसी आशा और अनुभव के साथ इस कथा में नहीं आते हैं? आशा अनुभव ये है कि कथा सुनकर के हमें सुख मिलता है, दुनिया भर दिन भर का जो दुख था वो उतार दें हैं, बाहर दुख छोड़ कर आए हैं कि नहीं क्लास में? अग्रीड? एटलीस्ट क्लास के समय तो व्यक्ति का शोक मोह भय कुछ समय के लिए कम हो जाता है, और अगर रोज सुनते रहेंगे तो स्थायी प्रभाव ये रहेगा कि शोक मोह और भय नहीं रहेगा। ये भी है। तो मैं क्या बोल रहा था? हाँ, तो अब आप ये देख रहे हैं कि भगवान की शरण लेने का मतलब क्या हुआ? भगवान की कथा का शरण श्रवण लेना, हाँ शरण लेना, और उसका मतलब है भक्तों की शरण में आकर के, भक्तों की शरण का मतलब समझ लेना चाहिए। With this hope and experience that our miseries will get destroyed. और ऐसा होता ही है। और अद्भुत बात यह है कि इसकी इस जगत में इसके अलावा और कोई शरण है ही नहीं। भक्तों के संग में आके हम जप करते हैं, कीर्तन करते हैं, कथा करते हैं, इसी से व्यक्ति को सुख प्राप्त होगा, अन्यथा सुख मिल ही नहीं सकता है। ठीक है। अच्छा, कल एक बहुत सुंदर बात मैं आप लोग को बताना भूल गया, भूल गया क्या मुझे उस तरह से पता ही नहीं था और थोड़ा सा त्रुटिपूर्ण तरीके से बताया था, तो मैं फिर से उसको दिखाना चाहता हूँ। श्लोक दसवां दिखा दीजिए एक बार। देखिए यहाँ पे था, एंड में आया था माम अनुराग हास समीक्षया विश्रम विश्रमयन उवाच। तो मैंने कहा था कल कि उद्धव जी बड़े व्याकुल होकर के आए थे, तो उस थकान को भगवान ने दूर किया, ऐसे बोला हुआ कि आओ बैठो, लेकिन एक्चुअली आओ बैठो ये सब बात नहीं लिखी गई यहाँ पे। कैसे उन्होंने उनकी थकान दूर करी, तो कह रहे हैं अनुराग हास समीक्षया विश्रमयन।
बड़े अनुराग से मुस्कुराते हुए देख करके, विशेष रूप से देख करके, कृपा दृष्टि डालकर उनके विश्राम को, उनको विश्राम दिया। समझ में आ रहा है ये बात? तो ये बात तो है कि वो बैठे होंगे, बात कर रहे होंगे, लेकिन बैठने मात्र से उनकी व्याकुलता नहीं जाने वाली है। भगवान ने जो विशेष रूप से कृपा दृष्टि उन पर वर्षा किया, कृपा दृष्टि की वर्षा करी और अनुराग से, अफेक्शन, एकदम अतृप्त नेत्रों से भगवान देख रहे थे अपने भक्त को, उससे उनकी, उनको विश्राम प्राप्त हुआ। अब इसके लिए आप कहेंगे ये कहाँ से लाए आप? परम पूज्य राधा गोविंद महाराज की जय। महाराज जी के मैंने बताया था ना आपको, सर नाइन्टी एट्टी फाइव से लेकर नाइन्टी थ्री के जो अपने उन्हें शिष्यों को पढ़ाया था, उसमें परम पूज्य गौर कृष्ण महाराज भी थे। तो उनके नोट्स महाराज, मैंने महाराज ने अन्वय करते थे और उनके नोट्स में जो भावार्थ लिखा था उसमें महाराज इस बात को बोल रहे हैं, इस बात को समझा रहा है। तो हम प्रयास करेंगे, देखिए हो पाता है कि जो नोट्स हैं उसमें वह नोट्स भी हम ऐड, आज भी मैंने ऐड किया, इस वाले में ऐड किया है, जहाँ तक मुझे, हाँ, हाँ, इसमें अगले वाले में ऐड किया है, तो उसको भी आप देख सकेंगे और उससे और आस्वादन कर सकेंगे। कुछ और क्लियर हुआ इस बात का? मतलब भगवान ने जो प्रेम से देखा उससे उनका, उनकी थ-, उनकी क्लांति, उनकी थकान चलेगी। तो कहेंगे ऐसा कैसे हो गया? अरे तो भाई अब भूल गए कि भगवान केवल देखने मात्र से अपने जो गोप बालक गण थे जो अघासुर के पेट में चले गए थे और मर गए थे, उनको जागृत, उनको जीवित कर दिए थे। यहीं कालिया की बात है, ये घटना पास की है। तो यहाँ पे भी तो कालिया का, अ, जहर से, जहर से युक्त पानी को पी गए और वो मर गए थे सब, ब-, बछड़े, गाय और यहाँ तक कि उनके गोप बालक गण भी। भगवान देखिए उनको जीवित कर दिए। तो ऐसी शक्ति जब मरे हुए को जीवित कर सकते हैं तो थके हुए की थकान को दूर करने में क्या कठिनाई है? अमेजिंग नहीं? इसीलिए भक्त लोग जो मंगल आरती जाते हैं, भगवान के सामने जाते हैं, वो एक प्रकार की स्फूर्ति का अनुभव करते हैं। स्फूर्ति समझते हैं, एक यू फील रिफ्रेश्ड। क्योंकि और आप, आप लोग महसूस कर रहे होंगे इस बात को कि भगवान की स-, आप एक भक्त बोल रहे थे कि हमें भंग-, मंगल आरती जाए बिना रहा नहीं जाता। वाई, वाई रहा नहीं जाता? क्या प-, पत्थर के सामने तो हम लोग पहाड़ के, हिमालय के सामने खड़े हो जाएं, कहें कि भाई हमें इसके सामने रहा नहीं जाता। नहीं, does not work like that. बिल्डिंगों के सामने खड़े हो जाएं, बिल्डिंग तुम्हें, बिल्डिंग में तो ज़्यादा पत्थर लगे हुए हैं ना। भगवान के विग्रह में जितना स्टोन होगा, मैं ऐसे नहीं बोलना चाहता कोई स्टोन है, मैं खाली बोल रहा हूँ क्वांटिटी की दृष्टि से, उससे अधिक तो किसी घर में मार्बल लगा होगा ना। वो स्टोन नहीं है, प्रतिमा नहीं तुम्हें साक्षात ब्रजेंद्र नंदन। आप लोग पता है कैसे बोलना करो घर में, हम ईश्वर को देखने जा रहे हैं, क्योंकि यही शब्द का प्रयोग chaitanya charitamrata में लिखा हुआ है, ईश्वर देखिया। महाप्रभु जगन्नाथ जी को देखने जाते थे तो जगन्नाथ जी को देखने जा रहे हैं, ऐसे बोला करिए कृष्ण बलराम को मिलने जा रहा हूँ, तब भावना बनी रहेगी कि हम जो है भगवान से मिलने जा रहे हैं, क्योंकि आप भगवान को ही देखने जा रहे हैं।
या कह लीजिए कि भगवान को अपने को दिखाने जा रहे हैं। भगवान मैं हूँ, मैं हूँ, बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत दुखी हूँ। अच्छा अच्छा, आपसे ज़्यादा आपके दुख को जानते हैं। Is it okay? तो मैं खाली बोल रहा था कि यह नहीं सोचना हाँ भैया उद्धव जी को देखने को मिला, हमको तो मिलेगा नहीं। नहीं, आपको मिलेगा अगर आप उठेंगे। मैं अपने को सुना रहा हूँ भाई साहब, शिवकृष्ण दास जी अगर आप सुबह उठेंगे तो आपको भी देखने को मिलेगा। <laughs> जब मैं श्लोक सुन रहा, पढ़ रहा था, मैंने कहा हमको भी तो ऑप्शन मिलना है। Somehow Krishna brought me today. So एक दिन पहुंचने से बहुत हमको उल्लास पहुंच, पहुंच रहा है। समटाइम्स फार ऑफ। आपको लग रहा होगा कि आप रोज जा पा रहे हैं, लेकिन ये सामान्य बात नहीं कि रोज जा पा रहे हैं। भगवान का विग्रह भगवान से पूर्णतः भिन्न, हमने पढ़ा था ना, उनकी असीम शक्तियां उसमें हैं। और सबसे असीम शक्ति ये है कि हम जैसे नालायक जो अनादिकाल से भगवान की सेवा नहीं करना चाहते, वो भगवान की आंखें, आंखों की जो कृपा दृष्टि हो रही, उससे हमारे हृदय में भगवान की सेवा करने की उत्सुकता जागृत हो जाती है। मैं इससे पहले आगे जाऊं, इस बात को मैं बोल देना चाहता हूँ। आपने सुना था ना कि भगवान की आंखें लालिमा से युक्त हैं, इसी किसी श्लोक में बोले थे। तो वहाँ पे आगे कहीं अन्यत्र बताते हैं चक्रवर्ती पाद की वो लालिमा दिव्य रजोगुण को मतलब सूचित करती है। नॉट रजोगुण, रजोगुण में व्यक्ति कुछ करने के लिए उत्साहित होता है ना, एक्साइटेड होता है करने के लिए, तो वह भगवान की जो आंखें हैं, आंखों के जो लालिमा है, वह भगवान भक्तों के हृदय में उनकी सेवा करने की इच्छा को जागृत कर देती है। When Krishna glances at the devotees, और भगवान की जो मुस्कान है वह उस इच्छा को बनाए रखती है। ये भी तो इंपॉर्टेंट है। मंगल आरती आज आऊंगा, कल भी तो आने की इच्छा होनी चाहिए ना, बनाए रखती है। Is it not? Basically it makes you, keeps you alive. ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है भगवान के सामने आना जाना चाहिए। तो इस प्रकार से भगवान ने विश्राम दिया। अच्छा, एक और अपने जीवन में घटित होते हुए देखिए, अगर आपको मंगल आरती में जाने का आग्रह है तो कहीं लेट हो रहे होते हैं तो वहाँ भी एक व्याकुलता होती है कि नहीं, भक्त लोग अनुभव करते हैं। या मान लो टाइम से भी पहुंच गए और मंदिर में भगवान के सामने खड़े हैं, एक व्याकुलता होती है कि भगवान के दर्शन कब खुलेंगे। अब देखिए खुलते ही एक प्रकार की स्फूर्ति होती है कि नहीं। ये तो अब भक्त लोग जो अनुभव करते हैं उस बात समझते हैं कि कितना एक, एक स्फूर्ति होती ही है। अब और भक्ति बढ़ेगी तो और उसका अनुभव होगा, लेकिन होती है भक्तों को। सभी तो लोग वे जय, सब लोग खुश हो जाते हैं। Is it not? It's not simply emotions. Wherever Krishna is people will come, Prabhupada ji का शब्द है। अब यहाँ पे आई कि भगवान केवल विश्राम ही नहीं दिए, कृपा ही नहीं, कृपा दृष्टि नहीं की, बोले भी। तो प्रश्न क्या होगा, लिंक बताओ क्या होगा, क्या बोले, है ना? और कोई लिंक होगा? यही लिंक है, क्या बोले। तो उस पे आज का श्लोक है कि क्या बोले भगवान। लोगों को तो यही नहीं पता है कि भगवान का नाम क्या है, हम लोग को ये भी पता है कि वो बोलते क्या है, उन्हें खाने में क्या पसंद है। <laughs> तो अलग ही धर्म है हम लोग का, धर्म मतलब भाग्य है। चलिए, श्री भगवान उवाच।
श्री भगवान उवाच।
वेदाहमंतर मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यथा।
वेदाहमन्तर्मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यैः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयिष्टः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयेष्टः।
श्रीभगवान् उवाच।
श्रीभगवानुवाच।
वेदाहमन्तर्मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यैः।
वेदाहमन्तर्मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यैः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयिष्टः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयेष्टः।
श्रीभगवान् उवाच।
श्रीभगवान् उवाच।
वेदाहमन्तर्मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यैः।
वेदाहमन्तर्मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यैः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयिष्टः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयेष्टः।
बोलिए।
श्रीभगवान् उवाच।
श्री भगवान उवाच।
वेदाहमन्तर्मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यैः।
वेदाहमन्तर्मनसीप्सितं ते ददामि यत्तद् दुर्वापमन्यैः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयेष्टः।
सत्रे पुरा विश्वसृजां वसूनां मत्सिद्धिकामेन वसो त्वयिष्टः। अनुवाद, हे वसु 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 थे वहां पे, तो वसु कहां से आ गए? ये तीसरा आदमी कौन है? <laughs> ये अजीब सी बात है, तो समझ लें, ये देखिए एक एक शब्द कितना महत्वपूर्ण है। अरे बात तो उद्धव जी कर रहे हैं, वसु कहां से आ गया? <laughs> इज इट नॉट? तो देखिए, उद्धव जी भगवान के नित्य पार्षद हैं और वसु देवता के अंश हैं जो कि उद्धव जी में थे। तो उन्होंने कामना करी थी कि मुझे भगवान की प्राप्ति हो। नित्य पार्षदों को तो भगवान की प्राप्ति होती ही है, तो इसलिए उनको बोल रहे हैं हे वसु।
हम्म, समझ में आ रहा है ना आपको? इसे कहते हैं आस्वादन। आचार्य ने इस प्रकार से समझाया, this is tasting, one word, see one word Vasu. हे वसु, मैं तुम्हारे मन के भीतर से यह जानता हूं जिसे पाने की तुमने प्राचीन काल में इच्छा की थी, जब विश्व के कार्यकलापों का विस्तार करने वाले वसुओं तथा देवताओं ने यज्ञ किए थे। बड़ा सुंदर बात है। विश्व का कार्यकलाप का विस्तार करने का सामर्थ्य उत्पन्न करने के लिए यज्ञ किया गया था, भगवान की प्राप्ति के लिए नहीं किया गया था। लेकिन ये जो वसु थे, ये वो वहां पे केवल एक मतलब इन बाय इनविटेशन आए थे। ये वाले वसु जो अभी आप सामने हैं, इनकी भगवान की प्राप्ति की इच्छा थी, विश्व का विस्तार करने की इच्छा नहीं थी। तो अब वो उसको समझाए हैं श्रील वल्लभाचार्य जी समझाए हैं कि भाई वो यज्ञ भगवान की प्राप्ति नहीं कराने का सामर्थ्य रखता था, उसने ये किया कि उसने उनको जन्म दे दिया यादवों के बीच में, मतलब वही उद्धव जी के साथ में, और फिर अब ये भगवान की सेवा कर पाए, इतना कर सका बस, ऐसे समझा रहे हैं। मतलब वो सीधे भगवान की प्राप्ति कराने के लिए साथ नहीं था, क्योंकि यहाँ भगवान बताएंगे कि तुमने इच्छा करी है, इसलिए अब देखो क्या है, तुमने विशेष रूप से मेरी संगति प्राप्त करने की इच्छा करी थी। क्या विशेष संगति? मैं कृष्ण का हो जाऊं और कृष्ण मेरे हो जाएं, मैं उनका सेवक बन जाऊं। अन्य लोगों के लिए इसे प्राप्त करने पाना दुर्लभ है, किंतु मैं तुम्हें यह प्रदान कर रहा हूं। अन्य लोगों का मतलब हुआ कि जो लोग भगवान की भक्ति नहीं करते उनके लिए दुर्लभ है, किंतु मैं तुम्हें यह प्रदान कर रहा हूं, मतलब मैं तुम्हें यह साधन प्रदान कर रहा हूं आज, जिसके द्वारा तुम मेरी इस प्रकार की संगति प्राप्त करोगे। और आगे के श्लोकों में क्लियर होगा, इसके बाद से लेकर तीसरा श्लोक होगा, तो वह कहते हैं कि मैंने भागवतम जो बोली थी ब्रह्मा जी को, वही मैं तुमको बोलूंगा जिसके द्वारा तुम्हें मेरे पार्षदत्व की प्राप्ति होगी, और उसमें कोई कठिनाई नहीं है। 1.1.2 भागवतम, उसमें लिखा है शिवदम तापत्रयोन उन्मूलनम। शिवदम का मतलब क्या है? भगवान का प्रेम से भरा हुआ पार्षद बनकर भगवान के पास चला जाएगा। यह है भागवतम का आशीर्वाद। ठीक है, मैं कुछ कुछ कठोर बोलने वाला था, लेकिन मैं मैं बोल देता हूं, प्लीज आप लोग थोड़ा सहन कर लेना। इस जगत में जितने भी संबंधों को हम निभा रहे हैं और उसमें हम कितना पैसा खर्च भी कर देते हैं, अग्रीड, उनसे क्या हम भगवान के पार्षद बने हैं आज तक कई जन्मों में?
ऑब्वियसली इस आंसर इज़ वेरी इजी, <laughs> क्योंकि नहीं तो इस शरीर, इस सड़ियल शरीर में नहीं होते, नहीं होते ना, होते अगर बन गए होते तो भगवान के पास होते, बल्कि और विमुख होते चले गए। चलो करो संबंध सम, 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 निभाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप ये बताइए कि वहाँ तो हम बड़ा कर्तव्य मान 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 करके खूब लाखों हजारों रुपए देते हैं कि नहीं, उससे मिल क्या रहा है? Zero return. लेकिन कोई, मैं केवल अपनी ही बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी भक्त आपको भक्ति में सहायता कर रहे हैं तो उनको संबंध मानकर देना चाहिए ना, वह तो हमको भगवान के धाम जाने के योग्य बनाने के प्रयास कर रहे हैं, इज इट नॉट? आप लोगों का बच्चन, बच्चा भी ट्यूशन पढ़ने जाता है, क्या सौ रुपये में कोई, कोई है यहाँ पे जगत में ट्यूशन पढ़ाने वाला कि सौ रुपये में ट्यूशन पढ़ा देता हो, आपको फिजिक्स भी पढ़ा देता हो? Think about it, think. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप भर मेरा अकाउंट नंबर लीजिए और पैसा भर देना शुरू कर दीजिए, ऐसा मैं कह नहीं कह रहा हूँ। ये आपका खुद का विवेक होना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति, चाहे मैं सहायता कर रहा हूँ चाहे कोई और सहायता कर रहा है, उसको, उसको देने की भावना होनी चाहिए, उसको देने की भावना होनी चाहिए। अरे हम तो इतने अद्भुत हो गए, हम, हम अब जस्ट मेरा मन कर रहा था उनके भक्तों के पाँव छू लूँ। वो भक्त इतने गरीब हैं, उनके गरीब हैं या मुझे नहीं पता गरीब हैं, गरीब तो हैं, पैसे से तो कम हैं, कमजोर। उनके घर में वैष्णव आए थे तो उनके पास पता नहीं क्या कारण था, I don't know why, what was the thing, they took atta from us to make do Vaishnav service. I don't know what was the thing, and I was just, मैं अपने हृदय में सोच रहा हूँ, wow what service of attitude to devotees. मुझे तो, मैं तो बिल्कुल मतलब भाई दिस इज टू मच। वो शायद उनके लिए कुछ बड़ी बात नहीं थी। हमने कहा मैं ऐसा कर नहीं पाऊंगा, इतना, इतना वैष्णव प्रति सेवा की भावना, इतनी भावना कि आप दूसरे भक्त से लेकर के उनको उनकी सेवा कर रहे हैं, this is just too much. आप वो भक्त बोल सकते थे ना, प्रभु हमारा आर्थिक सामर्थ्य नहीं, हम नहीं बना पाएंगे, मैं तो यही बोल देता। आप लोग में से बहुत से भक्त लोग हमको कुछ देते हैं डोनेशन, या किसी और भक्त को देते हैं, क्या उधार लेके तो नहीं देते ना। I was just thinking of Sudama, I mean, how much Krishna is obliged कि मेरे भक्तों के प्रति कितनी श्रद्धा है कि ये मतलब उधार ले, उधार तो नहीं, ऑब्वियसली उधार नहीं, ले करके दे रहे हैं। हम, हम, हमने तो बड़े खुश, हमने कहा हम तो चाह ही रहे थे भक्तों की सेवा में लगे, इतना आटा है क्या करेंगे हम तो, let it be. But that, that attitude, that उत्साह कि भक्तों को देना है, भक्तों को देना है, दिस इज अमेजिंग, ये चीज़ है। और यहाँ पे भी जो भक्त आ रहे हैं अपना समय निकाल कर दे रहे हैं, वह भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन आपने नियम बना लीजिए सभी गृहस्थों को कि धन की सेवा भक्तों की सेवा में होनी चाहिए, ब्रह्मचारियों की सेवा होनी चाहिए, या कोई गृहस्थ भक्त है उनकी भी सेवा में होना चाहिए, सहायता की जानी चाहिए। बहुत बड़ा उससे आशीर्वाद मिलता है, मति भगवान में लगती है। ये नहीं कि हम भागवत सुन के जाएं और छोड़ दें, छोड़ मतलब खत्म कर दें, क्योंकि ये बहुत बड़ी लाभ मिल रहा है। We are going to become devotees of Krishna. आपको पता है, आपको पता है बात, नृग महाराज ने एक मंदिर बनवाया था srimad bhagavatam के लिए, एक वैष्णव के लिए। तो वैष्णव आशीर्वाद में भगवान के दर्शन होंगे। वो गाय दान करने से नहीं हुआ था उनको, केवल एकमात्र भगवान का दर्श-, दर्शन इसीलिए हुआ था क्योंकि उन्होंने एक वैष्णव की सेवा की थी। I am not talking only about money और समथिंग लाइक दैट. इस भक्त संगत से ही तो हम भगवान के पार्षद बनेंगे ना।
इनको ही मतलब कहने का अर्थ है कि भक्तों को ही हमें अपना समय देना है, भक्तों को ही हमें अपने धन देना है, या जो भी हमारा सामर्थ्य है हमें भक्तों को ही सुखी करना है, ये भावना भक्तों की होनी चाहिए। कृष्णेर संसार करी छड़िया ना चाह, नहीं तो भौतिकतावादी लोगों की आप सेवा कर भी लेंगे तो क्या होना, कुछ नहीं। प्लीज़ मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि भैया आप पैसा हमारे पास भरते रहिए, वो सब हम नहीं कुछ कह रहे हैं, लेकिन जो भी भक्ति में सहायता आपको किया है उसको कुछ प्रतिदान जरूर करना चाहिए। कर हम सकते नहीं, लेकिन कुछ ना कुछ करने की आवश्यकता, कुछ होना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट। मैं इसलिए सब बोल रहा हूँ क्योंकि जो भक्ति का साधन है, नाम जप है, जो कुछ भी है, दिस इज वे, हमको, हम पर बस खाली कृपा बरसाई जा रही है और कुछ नहीं है। लेकिन नहीं, हम बहुत बात बोलेंगे तो क्लास पूरी नहीं हो पाएगी, but this is very very important. चलिए हम, हम जो पॉइंट हम यहाँ पे और करना चाह रहे हैं वो बात ये है कि भगवान यहाँ कह रहे हैं कि तुमको याद नहीं है, लेकिन मुझे याद है कि तुमने मेरी प्राप्ति की इच्छा करी। अब एक प्रश्न और आएगा, और ये हिस्ट्री क्लियर नहीं हो रही है कि अन्य वसुओं को इच्छा क्यों नहीं हुई और इन वसु को ही इच्छा क्यों हुई। कुछ उत्तर आप बता सकते हो कि इन्हीं वसु को इच्छा क्यों हुई भगवान का पार्षद बनने की? हम्म, हम्म, हम्म। ये जो वसु हैं जो देवता के रूप में है वो भगवान के नित्य पार्षद नहीं है। भगवान का नित्य पार्षद बन जाऊं यह उनकी इच्छा थी, वो आई कहां से? अन्य वसुओं की तो नहीं है, अन्य देवताओं की तो नहीं आई, उनकी ही क्यों आई? इसका मतलब है कि वह पहले भी किसी वैष्णव का संग जरूर किए होंगे, अन्यथा भक्तों की संगति के बिना ऐसी सद इच्छा, सर्वोत्कृष्ट इच्छा मन में आ ही नहीं सकती। अब उसकी हिस्ट्री भगवान नहीं बताए, कहाँ तक हिस्ट्री बताएंगे, बोलो <laughs> काम भी तो, कथा भी तो कहनी है। ये बात समझ लीजिएगा कि वैष्णवों की संगति के बिना ये इच्छा जीव के हृदय में आ ही नहीं सकती। आप समझिए मैं क्यों रिपीट कर रहा हूं, क्योंकि एक बार ये इच्छा आ गई तो भगवान की प्राप्ति होना निश्चित है। कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मुझे याद आ रहा है अपनी दीदी की, वैसे तो प्रवचन सुनेंगे नहीं तो उसका मजाक बना सकता हूँ मैं, मजाक बना रहा हूँ मतलब बात याद आ रही। लखनऊ में एक बार उसको मैं भक्ति के बारे में बताया, गोलोक के बारे में बताया, तो कहती है अरे गोलोक मिल जाए तो बहुत अच्छा रहे। हमने कहा फ्री में मिल जाएगा, जब करोगे तब होगा ना। तो अभी वो जब कर रही हैं, आगे कितना आग्रह है उत्कंठा तो होगा, लेकिन कुछ तो जब कर ही रही हैं। तो पॉइंट इज कि जब हम गोलोक के बारे में, भक्ति के बारे में, भगवान के धाम के बारे में सुनेंगे ही नहीं तो इच्छा आएगी कैसे? अदृष्टात अश्रुतात भावात न भावोपजायते। जिसके बारे में सुना ही नहीं, जिसने कुछ उस बारे में कुछ देखा ही नहीं है, तो अब उसके बारे में कोई इच्छा आएगी नहीं। भैया भगवान का धाम दिखाई तो पड़ता नहीं है, तो सुनने ही एकमात्र तरीका है। तो एक और इसमें कोई बात है कि वैष्णव का कोई संग किसी जन्म में जरूर किए होंगे तभी देवता बने, और देवता बनने के बाद भी उनकी इच्छा हुई कि मैं भगवान का पार्षद बन जाऊं। इस ये देवता उद्धव जी नहीं है, ये वसु हैं, और वसु ये वही वसु हैं जिनके बारे में बात कर रहे थे ना भीष्मदेव, जो आठ वसु से उनमें से एक वसु ये है।
भीष्मदेव वाले वसु नहीं है, लेकिन वही आठ वसु में से एक ये वसु है। Is it okay? एक बार आपको याद हो तो मैं बोल रहा था कि हमको नहीं पता कि ये वसु वही वसु है कि नहीं। तो भीष्मदेव आदि आठ वसु हैं, उन वसु में से एक ये वसु है और इन्होंने इच्छा करी थी कि मुझे भगवान की प्राप्ति हो, ये बात मतलब उनका पार्षद बन जाऊं। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, दिस इज वेरी इंस्पिरेशनल। अगर हमारे हृदय में इच्छा है कि हम भगवान का प्रेम प्राप्त करें, एक, और दूसरा भगवान की bhajan कर भी रहे हैं, तो अब ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको भगवान का प्रेम प्राप्त ना हो। अब जरा एक बात सुन लीजिए, अभी मैं आपको प्रमाणित करता हूं कि कैसे आपको प्रेम मिल जाता है। प्रेम और काम की डेफिनेशन समझते हैं। आत्मेंद्रिय प्रीति वांछा तारी बोले काम, कृष्णेर कृष्णेंद्रिय प्रीति वांछा धरी प्रेम नाम। तो अब ये बताएं, हम तो पूरे विश्वास से कह रहे हैं कि जितने भी भक्त यहाँ बैठे हुए हैं तो स्वर्ग जाने के लिए भागवत सुन रहे हैं। बेटा चाहिए, नहीं बेटा <laughs> एक कोई सहन कर ले <laughs> बेटा का को चाहिए है कि नहीं? इतना खून बचा नहीं, हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, पी जाएगा सारा वो <laughs> तो वो नहीं चाहिए ना बेटा चाहिए ना बेटी चाहिए। मैं लिस्ट बना रहा हूँ, और राज्य बनना, प्रधानमंत्री बनना है ये, और स्वर्ग का राज्य, ब्रह्मलोक। आप देखेंगे कि सहज केवल टेस्ट करने के लिए आप लोग आते हैं, थोड़ा सा भागवत को रस चख के आते हैं, पी ले, है ना। तो अब आप ये बताइए कि भागवत जब भक्त लोग मिलकर के सुनते हैं तो भगवान को प्रसन्नता होती है कि नहीं? तो सिंपल उत्तर है, होती ही है। तत्क्षणात उनका उत्सव होता है। भगवान को सुखी करना चाहते हैं, कुछ चाहते नहीं है, और कह रहे हो प्रेम नहीं है, झूठ बोलते हो भागवत में। आपने कोई बोला नहीं, हम खाली डांट रहे हैं प्रेम से। क्यों भाई? जब सबकी शक्ल देखो किसको किसको प्रेम नहीं है यहाँ पे। हाँ, क्वांश प्रेम नहीं भगवान से? अच्छा मैं कहूँ क्वांश आपको भगवान से प्रेम है, तब क्या बोलेंगे? नहीं प्रभु जी हमें तो कोई प्रेम नहीं, अभी तो हम कुछ प्रेम नहीं। अच्छा प्रेम नहीं है आपको, ठीक है। तो काय के लिए भागवत में? स्कूल में नंबर आ जाए, दसवीं पास हो जाए, उसके लिए भागवत सुन रहे हैं। ट्राई टू अंडरस्टैंड भाई, श्रद्धा से लेकर प्रेम, प्रेम का विकास ही है। डेंसिटी कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन ऐसा है नहीं कि है ही नहीं। दूध में पानी है फिर भी दूध तो है ना उसमें। <laughs> नॉट जूम चैट भी ओपन है, कोई कुछ बोल नहीं रहा है, कुछ कोई विरोध तो सब लोग कामी हैं यहाँ पे, सभी कामी पुरुष स्त्री आए हुए हैं। आप पहले समझ लें प्रेम की डेफिनेशन क्या है, आप बताओ। यही डेफिनेशन है कि भगवान को सुखी करना चाहते हैं और बदले में कुछ नहीं चाहते। तो आप लोग अब प्रैक्टिकल है ना, क्यों वरुण प्रभु क्या चाहिए? नौकरी में प्रमोशन चाहिए? अरे भैया यही जो संभाल नहीं रही है, क्या प्रमोशन चाहिए? तो ऑब्वियसली प्रेम हमारा वैसा नहीं से उद्धव जी का है या और है, लेकिन सहज अफेक्शन है, सहज टेस्ट है। You are coming here only to taste Bhagavatam और कुछ नहीं है, केवल आस्वादन करने के लिए ही आते हैं। या एक और बात है कि भक्ति बढ़ जाए तो भक्ति बढ़ जाए, वह इच्छा क्या काम है, कामना है, भोग की वासना है, भोगेंगे उसको।
तो जस्ट सी, क्या जो भागवतम का आशीर्वाद है कि यह आपको प्रेम से भरा हुआ पार्षद बना देगा, तो प्रेम भरना शुरू नहीं कर दिया है। अरे हवा, टायर में हवा भरते हो तो भी थोड़ा समय लगता है कि नहीं भरने में? बाल्टी भरते हैं तो थोड़ा समय लगता है कि नहीं कि तुरंत ही भर जाती है? तो थोड़ा समय दीजिए, लेकिन भरना तो पहले ड्रॉप से शुरू हुआ कि नहीं? अगर आपने नल खोला, जब तक नल नहीं खोला तब तक बाल्टी में कुछ भर रहा है कुछ नहीं, जैसे ही नल खोला तब कहेंगे बाल्टी भर रहा हूं। Is it not? Try to understand. मैं प्रमाणित करना चाहता हूं कैसे श्रीमद् भागवतम हम सभी लोगों को भगवान का प्रेम दे रही है, बहुत दे दिया है। एक और एंगल समझ लीजिए, परम Srila Prabhupada बोलते हैं, when you do something when you are not forced, that is love, because you are doing out of taste. तो श्रीमद् भागवत समझ गए ना, जब आप कोई कार्य कर रहे हैं और उसके लिए आप बाध्य नहीं है तो ये प्रेम का सूचक है। क्लियर? तो ये, ये साधन श्रीमद् भागवतम का है, और अगर इसको व्यक्ति करता है इस इच्छा से कि वह भगवान का पार्षद बन जाए तो वो बन जाएगा। प्रभु जी कौन हेल्प करेगा? जो बोल रहा है ना श्लोक, यही हेल्प करेंगे। श्री भगवान उवाचा। तो उन्हें कैसे मालूम चलेगा? जब वसु का मालूम चल गया, वसु भूल गए कि वो इच्छा किए थे, लेकिन भगवान को याद रहा कि इसने मेरी प्राप्ति की इच्छा करी थी। अच्छा, यहाँ कोई हाथ खड़ा कीजिएगा किसकी भगवान की प्राप्ति की इच्छा नहीं हो। तो आज बड़े सब ईमानदार हो गए, चुपचाप बैठे। हाँ ये अब तो फंस गए, गलत प्रश्न कर दिया। नहीं हो ऐसा तो फिर क्या फिर मैं आया क्यों? <laughs> ऐसे ना क्यों आए <laughs> भागवत में क्यों आए, है कि नहीं? अटेंडेंस लगाने कुछ इज नॉट. तो सब, अब तो आने एक कैटेगरी तो आपने आ गए पहले, जिस कैटेगरी में वसु थे उसमें आ गए। एक स्वाति त्यागी माता जी कह रहे उनकी इच्छा नहीं तो आई क्यों? अभी स्वाति त्यागी माता, हम थोड़ा निंदा कर लेते, स्वाति त्यागी माता जी मेरे पीछे लग गई हूँ टेलीग्राम पे, मेरे को माला भेजो, मेरे को माला भेजो, मेरे को माला भेजो, मेरे को माला भेजो। तो भैया काय के लिए माला मंगवाई? <laughs> हम उनके लिए गए तो वृंदावन से माला लेकर के आए, अर्पित किया, भिजवाया, भैया तो पीछे लगे माला के, मतलब बहुत अच्छा लगा, इसकी उत्कंठा है। तो अगर ऐसी उत्कंठा है किसी के नाम जप की, आप लोगों ने कभी किसी को ऐसे परेशान किया है, माला लाओ माला लाओ, ला के कोई दे दिया, कहते माला भी है, बहुत लोग तो ऐसे होंगे। अब इतना उत्कंठा और कह रहे भगवान की प्राप्ति नहीं करना चाहते। मैं आप लोग को ग्रिल कर रहा हूं ताकि दिमाग में घुस जाए कि वसु जी ने इच्छा करी थी और भगवान की पूजा करी थी। इच्छा क्या करी थी कि काश हम भगवान के पार्षद बन जाते तो बड़ा अच्छा होता। कहाँ ये जगत का विस्तार कर रहे हैं <laughs> फंसे हुए, हम, हम, हम भगवान के पार्षद बन जाते तो बड़ा अच्छा होता। और भगवान की पूजा करी तो भगवान स्वयं वह साधन दे रहे हैं। और भाइयों ये बात समझ लें कि जब भगवान साधन देते हैं तो कौन सा साधन होता है, कैसा होता है? अमोघ साधन होता है। अमोघ अस्त्र सुना जो कभी विश्व विफल नहीं होता। तो ये भक्ति का साधन भगवान स्वयं उद्धव जी को बता रहे हैं। इसका मतलब है अगर मैं आपका सुपीरियर हूँ और मैं आपको, मान लीजिए आप जूनियर हैं और मैं आपको अमोघ साधन दे रहा हूँ, तो मैं क्या चाहता हूँ? माइक पे बताइए। मैं आपको सिद्धि चाहते हैं और मैं आपको अमोघ साधन दे रहा हूँ, तो मैं क्या चाहता हूँ?
कि मैं वो सिद्धि प्राप्त कर लूँ।
Very good, this is the point कि मैं, मेरा जूनियर या मेरा जो जूनियर व्यक्ति वो निश्चित रूप से उस सिद्धि को प्राप्त करे। अच्छा, एक और गुण भगवान का जानते हैं, एक गुण है भगवान का सत्य संकल्प। माइक बताइए क्या समझते हैं सत्य संकल्प से मतलब?
भगवान जो संकल्प ले लेते हैं वो पूर्ण होता ही है।
समझ में आ गया? एकदम मैथमेटिक्स की तरह श्लोक को समझ लीजिए। तो भगवान सत्य संकल्प हैं, आपको भगवान अमोघ साधन दिए हैं, किस इच्छा से? कि आपको सिद्धि प्राप्त हो जाए। तो भगवान का संकल्प कभी नष्ट होता है। और यही महाप्रभु बोले ना, इह होते सर्व सिद्धि होय बेतुमार। माइक प्लीज, आज पर्सनल बात बता रहा हूँ। टोमेटो सूप बनाया था आपने, बढ़िया बनाया था। तो जब आपने मेरे सामने रख दिया तो आपकी क्या इच्छा थी?
कि इसको आप पाएँ।
बस समझ में आ गया। अब समझ में आ गया भागवत का श्लोक। भगवान आपको एक अमोघ साधन दे रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं? भगवान को क्या दे सकते हैं? भगवान को तो कुछ चाहिए नहीं। हमारा बस यही प्रतिदान है कि भगवान जो बोल रहे हैं उसको हम स्वीकार कर लें। And then the mercy flows, and then the mercy flows, and then the mercy flows. Is that okay? ये केवल यही, यही नहीं, हमारे घर में नहीं होता, अन्य घरों में भी होता है ना। पत्नी ने, माँ ने बहुत सुंदर भोग प्रसाद बना के दिया आपको, तो क्या चाहती हैं? आस्वादन करिए, खाइए उसको। और यही व्यासदेव जी कह रहे पिबत भागवतम रसमालयम, तुम्हारे लिए देखो सूप नहीं, गर, सूप गर्म होता है, मुंह जल जाता है, तुम्हारे लिए रस बना के लाए हूँ, पियो इसको, पियो, मोह रहो, बार बार पियो, मोह रहो भुवि रस भुवि भाव कहा, इसको पियो। आज तो श्लोक को पूरा नहीं कर पाएंगे, बहुत सुंदर श्लोक है। पहले हम अन्वय देखते हैं। श्री भगवान वाचा, श्री भगवान ने कहा, जो सारे ऐश्वर्य से युक्त है और एक ऐश्वर्य है उनका ज्ञान, तो उन्हें इसमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए कि उन्हें पिछले जन्म की वसु की बात क्या पता है। अरे यहाँ तो भगवान बड़े हो गए हैं। आप दशम स्कंद में देखेंगे भगवान जब पैदा हुए तब पैदा होते ही अपने माता पिता की तीन जन्म की बात बता दी है। महाराज बड़ा अच्छा कहते हैं, यहाँ बच्चे की पत्री पैदा होने के बाद बनवाई जाती है और यहाँ बच्चा अपने बाप की पत्री बता रहा है कि ये हुआ वो हुआ, आपने ऐसा किया, आपने वैसा किया। Is it not? तो भगवान के लिए कोई कठिनाई नहीं, इसलिए कह रहे हैं श्री भगवान वाचा, कोई संदेह नहीं करना चाहिए। हे वसु, हे वसु उद्धव, यहाँ इस जीवन में आपका नाम उद्धव है, वैसे वसु। क्या मैंने कई बार आप लोगों को प्रवचन में कम से कम कुछ एक बार जरूर कहा है ना कि जब आप भगवान के सामने जाते हैं तो भगवान आपको असली रूप में जानते हैं। प्रमाण, अब तो मजा ही आ गया, प्रमाण है आपके सामने, काटी काटी काटी, आर्ग्यूमेंट दीजिए, आर्ग्यूमेंट दीजिए, नो आर्ग्यूमेंट ना है ना आपके सामने।
क्यों भाई, आपका नाम क्या है? कोई पूछे, कोई कहेंगे रिचा नाम है, कम हम कहते कुछ नाम है, अगर रेवती, कुछ भी नाम आप रख सकते हैं। आप लोग ना कुछ भी, ये कुछ भी नाम रख भी लिए हैं एक्चुअली, कुछ भी नाम रख लिए, वरुण, राजेश है, कुछ भी ऐसे, कुछ भी नाम ऐसे नत्या, कुछ भी, आपका नाम सही है, नित्य नाम है, <laughs> ट्रांसजेंडल, कुछ भी नाम रखे हुए हैं, लेकिन भगवान तो आपको जब पुकारेंगे तो आपकी असली नाम से ही पुकारेंगे। देखिए, हे वसु, उद्धव तो खैर असली नाम है ही, इज इट नॉट? आपको अच्छा, उद्धव जी को अजीब सा नहीं लगेगा ये वसु कहाँ से आ गया? आज तक तो वसु बोले नहीं है, आज कैसे वसु बोलने लग गए? आप बताइए क्यों समीर जी, ठीक है ना? <laughs> वरुण प्रभु सामने बैठे हैं और मैं कहूं समीर जी कहेंगे ये ये हवा कहाँ से बह गई, ये समीर क्यों बोलने लग गए? एक एक श्लोक कितना, एक एक शब्द कितना मजेदार है ना, वसु क्यों बोल रहे हैं? <laughs> लेकिन वो समझ रहे हैं, भगवान से उनकी बुद्धि कोई कम नहीं थी, समझ रहे हैं। ते मनसी इप्सिताम अहम अंतः वेद, मैं तुम्हारी मनसी इप्सितम, जो मनोवांछा, मन में स्थित वांछा है, वांछा है, मैं अंतःस्थित वेद, मैं जानता हूँ, अंतःस्थित यानी अंतरात्मा में, परमात्मा के रूप में जानता हूँ। इस पे एक आचार्य कहते हैं मैं जानता हूँ, ये इस वाक्य का अनुवाद है कि मैं आज तुम्हारी इच्छा को दे रहा हूं, पूर्ण कर रहा हूं। कुछ कैच किया आपने? सुबोधिनी में इस बात को कह रहे हैं कि मैं तुम्हारी इच्छा को जानता हूं, मतलब तुमने जो करी थी, तो जानने से क्या होता है? तो जानने का मतलब यह है कि तुम मेरे पार्षद बनना चाहते तो मैं आज तुमको इस इच्छा को पूर्ण कर रहा हूं, तुम्हें दूंगा इसको। हाँ, सुंदर अर्थ है ना। नेक्स्ट देखिए, पूरा पूर्व जन्म में जब तुम वसु थे तब विश्व सृजाम, विश्व की सृष्टि करने वाले प्रजापति तथा वसु नाम वसुगण के सत्र यानी यज्ञ में मत सिद्धि कामेना, मेरी संगति प्राप्त करने की इच्छा से त्वया इष्ट, तुम्हारे द्वारा मैं आराधित हुआ। तुमने मेरी इच्छा, मेरी प्राप्ति की इच्छा करी और मेरी पूजा करी, तो उस समय मेरी प्राप्ति नहीं हुई, तो फिर आराधना विफल हो गई ना। आप समझ रहे हैं मैं क्यों ये बोल रहा हूं? क्योंकि कई बार भक्त सोचेंगे हम इतने समय से भजन कर रहे हैं, भगवान की प्राप्ति हुई नहीं। अब बहुत ध्यान से सुनिए, क्यों भगवान इतना वेट कराए वसु जी को? कराए ना, पूरा देवता का जीवन बीत गया होगा, देवता सौ साल के लिए नहीं जीते हैं, हजारों सालों के लिए जीते हैं। वो पूरा जीवन बीत गया और पूरा जीवन भगवान का भजन किए और इस जीवन में भी भगवान की भक्ति कर ही रहे हैं, तब भगवान की प्राप्ति हो रही है। तो अब समझें कि इतना समय क्यों लगाते हैं। देखिए, भगवान की प्राप्ति होती उत्कंठा से।
अगर भगवान ही चाहिए तभी भगवान ही मिलते हैं, भगवान भी चाहिए और ये जगत भी चाहिए तो फिर नहीं मिलते हैं। तो भगवान इस जगत की जो उत्कंठा है उसको समाप्त करवा रहे हैं ताकि उनकी जो प्राप्ति की उत्कंठा है वो जागृत हो जाए। और दूसरा, हृदय में दैन्यता आ जाए। देखिए भक्त लोग भक्ति कर रहे हैं और लगता है कि हाँ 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 मैं समझ गया, नौ स्टेजेस होती हैं। श्रद्धा, हाँ श्रद्धा तो क्रॉस कर ली मैंने, उसके बाद साधु संग हाँ कर रहा हूँ मैं, और भजन क्रिया जी जी बिल्कुल कर रहा हूँ, और अनर्थ निवृत्ति, और उसके बाद समझ गया ना मैं गा रहा हूँ, अनर्थ निवृत्ति इतना लंबा स्टेज हो जाता है कि लगता है कि अरे इसके बाद तो कोई स्टेज है ही नहीं, लगता है कोई कहाँ भैया कोई छोर है, तट है कि नहीं। <laughs> तो अब आप कहेंगे भैया भगवान एक दिन में नहीं कर सकते, जी हाँ बिल्कुल कर सकते, कल ही आपको प्रेम दे देंगे, लेकिन देंगे नहीं, ताकि भक्त बड़ा नम्र हो जाए। और दूसरा बात, भगवान क्रमशः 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 क्रम क्रम आपको भक्ति में स्वाद देते हैं। और यह भी आप जानते हैं कि अगर भक्तों का अपराध हो जाता है, कुछ गलती हो जाती है, तो वह रस चला जाता है। तो अब एक बताइए, क्या दैन्यता नहीं आ जाएगी? डर, थोड़ा डर रहेगा ना कि कहीं हमारा भक्तों के प्रति अपराध न बन जाए। मुझे बहुत डर लगता है, मैं क्लास में ना आवेश में बोल जाता हूँ, अपराध नहीं करना चाहता, लेकिन क्लास में बोलते समय एक आवेश रहता है, कभी कभी कठोर बात निकल जाती है, हमको डर लगता है, बड़ा रेजर्स एज रहती है, कहीं कोई भक्त को बुरा ना लग जाए, कभी कोई कोई व्यक्ति उसको व्यक्तिगत ले लेता है। व्यक्तिगत नहीं लेना चाहिएगा प्लीज़। अगर और मैं बोलना चाहता हूँ कि कोई भी यूट्यूब पे भी सुन रहा हो, अगर मेरी बात से कोई दुख लग जाए तो आप करना, आपने ये बोला हमको बहुत दुख लगा, हम वहीं क्षमा मांग लेंगे। <laughs> हमें किसी को दुख देने का कोई प्रयोजन नहीं है। This is not the point. मतलब समटाइम्स इट इज इट, आप कभी क्लास देना, कभी कभी आवेश में बात निकल जाती है कोई कठोर। ऐसा नहीं कि किसी वक्त को हम दुखी करना चाहते हैं, कभी ऐसा तो नहीं कभी नहीं करना चाहता, लेकिन मैं प्रयास करता हूँ कि दुखी ना करूँ, because our taste for bhakti will be lost and will not be able to advance in Krishna consciousness. तो आप देखेंगे कि जो भगवान थोड़ा सा हम संघर्ष करवा रहे हैं तो उसे समझ में आता है कि ये संघर्ष में मैं अकेले तो नहीं जीत सकता, जीत ही नहीं सकता, जीत सकता हूँ या मेरा हृदय शुद्ध हो सकता है तो एकमात्र भगवान की कृपा से। ये सब लोग को समझ में आ ही रहा होगा, इज इट नॉट? तो इसलिए भगवान समय लगाते हैं ताकि हमें वो योग्य बना दें अपनी प्राप्ति कराने के लिए। ऐसा नहीं है कि वो हमारी, हमको अपनी प्राप्ति कराना नहीं चाहते हैं, हमें अपनी प्राप्ति कराना चाहते हैं, इसलिए जाने भी नहीं दे रहे हैं। गलती हो गई भगवान अब मैं शक्ल नहीं दिखा सकता, अरे तुम इधर आओ भाई, इधर आओ, वही दिखाओ, बस नहा क्या जाना, वही तो आ जाओ शक्ल। अग्रीड है ना, मन में आ जाता हमसे इतनी गलती हो गई तो भगवान अब देखना भी नहीं चाहिए। क्यों नहीं देखना चाहेंगे, क्यों नहीं देखना चाहेंगे? इधर आओ चुपचाप, चलो सेवा करो, जप करो चुपचाप, भागवत में आओ। तुमको मैंने बोला था ना माया डिफिकल्ट है, तो क्या सोच रहे हो, कोई नई बात बता रहा हूँ, इट्स डिफिकल्ट. बट दूसरी बात भी तो बोला था कि माँ में वयश प्रपद्यन्ते माया में ताम तरन्ति। These are very deep statements. जब हम साधना करते हैं ना तो लगता है हाँ माया डिफिकल्ट है, मीन नॉट दैट डिफिकल्ट, लेकिन जब, जब भक्ति करने लगते हैं तो अरे भाई ये तो बड़ी डिफिकल्ट है। फिर, फिर नेक्स्ट श्लोक क्या आता है ना, मामे वो ये प्रपद्यन्ति, भाई हमारे प्रयासों से तो नहीं जाने वाली है।
तेरा प्रयास मैं फूंक में उड़ा दूंगी। और कृष्ण को लेके अरे भाई ये तो सूर्य को ले आया भाई, अब ठीक, अब तो निकलो यहाँ से। तो that is the point, that is the point. When we fail, that is our greatest victory, because then we can actually take shelter of Krishna. कुछ समझा पा रहा हूँ मैं बात? जब भक्त माया से हार जाता है तो कहता है भाई अब अपना कोई शरण नहीं है, अब हमारे, हमारे साथ, हमारा तो सामर्थ्य चलने वाला नहीं है, भगवान आप ही, आप ही रक्षक हैं। परम पूज्य वृंदावन चंद्र महाराज इस बात को समझा रहे थे कि कैसे भक्त प्रार्थना कर रहे हैं, प्रबोधानंद सरस्वती प्रार्थना कर रहे हैं कि भगवान मेरा हृदय तो हजारों दुर्वासनाओं से बंधा हुआ है, मेरा हृदय मैं आपको नहीं दे सकता, आप अपने बल से मेरे हृदय को अपनी तरफ खींचिए। See how pure devotees are praying, शुद्ध भक्त प्रे कर रहे हैं। तो आप समझ गए होंगे कि मैं क्या व्याख्या कर रहा हूं कि इतना समय क्यों भगवान लगाए उत्कंठा जागृत करने के लिए। अच्छा, एक बात आप देख रहे हैं कि ये जो उद्धव जी हैं, ये वसु हैं, इनकी अत्यधिक उत्कंठा है। ये आपने पिछले श्लोकों से सुन लिया था कि यद्यपि भगवान को बोले कि बद्रिकाश्रम चले जाओ, लेकिन भगवान से विरह के कारण इतना ज्यादा उत-, वो व्याकुल हो गए थे कि भगवान के पीछे पीछे चलते हुए आ गए, है ना, जैसे बच्चा माँ के पीछे पीछे आता है रोते रोते। I mean, वो तो बहुत थोड़ा सा ही व्याकुलता होती है, बहुत अधिक व्याकुलता। तो ये व्याकुलता क्या कि एक ही जन्म में जाग-, जागृत हो गई? नहीं, इट टुक सम टाइम। तो यही भगवान बोल रहे हैं कि तुमने पिछले जन्म में, I don't know what is पिछला जन्म ओनली, लेकिन पूरा बोल रहे हैं। पूर्व जन्म का मतलब जस्ट पिछला जन्म हो ये भी नहीं कह सकते, लेकिन जो भी जन्म रहा हो उसमें वह इस प्रकार से इच्छा किए थे। मत सिद्धि कामेना, मेरी संगति प्राप्त करने की इच्छा से। संगति मतलब प्रेम से युक्त संगति, क्योंकि हृदय में तो भगवान की संगति है ही पहले से, है ना, लेकिन उससे क्या, जब भगवान का प्रेम होता है भगवान के प्रति, भगवान के प्रति भगवान भक्त के हृदय में प्रेम होता है, तब वह भगवान को देख पाता है, भगवान का अनुभव कर पाता है। नहीं तो प्रेम नहीं होने से तो फिर दुर्योधन ने भी भगवान को देखा और जरासंध तो देख ही रहा था, वो तो भगवान को डिस्क्वालीफाई कर दिया था कि वह युद्ध भी नहीं कर सकते हैं, है कि नहीं, जबकि सत्रह बार पिट चुके हैं भगवान से, लेकिन ना, they did not find any happiness. मैं आराधित हुआ था। अब आप एक चीज़ अपने पे अप्लाई कीजिए, सब लोग की भगवान को प्राप्त करने की इच्छा है, किसी की कम किसी की ज़्यादा, और सब लोग भगवान की आराधना कर रहे हैं। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो कौन फेल होगा इस कोचिंग इंस्टीट्यूट में? भागवत पार्षद कोचिंग इंस्टीट्यूट। <laughs> तो भागवत पार्षद बनने वाला जो कोचिंग इंस्टीट्यूट में कौन पास, कौन फेल होगा? सब पास होंगे। और उस पर से, इस पर भी विशेषकर से ऊपर जो बैठे हैं हेड एग्जामिनर, वो कौन है पता है ना? गौर निताई। <laughs> वो तो किसी को पास फेल करना ही नहीं चाहते। कुछ होते हैं जो किसी को पास नहीं करना चाहते, ये किसी को फेल नहीं करना चाहते, क्योंकि उनके स्कूल का नाम है पतित पावन स्कूल। <laughs> तो पतित पावन स्कूल में अगर पतित फेल नहीं हुए, सॉरी पास नहीं हुए तो स्कूल बंद हो जाएगा, लोग एडमिट नहीं होंगे ना, तो उन्हें सबको पास करते हैं। गौरांग प्रभु कहते हैं यह तो यह भी उम्मीद नहीं कर रहे हैं कि तुम एग्जाम में कुछ लिखो, खाली आके बैठ जाओ <laughs> और पास हो जाओगे।
They are so merciful. <laughs> सही बात है। तो मैं अब तुम्हारे द्वारा आराधित हुआ, पर तुमने भक्ति करी, तत् इसलिए ददामी, उस तत् मतलब इसलिए उस साधन को ददामी मैं दूंगा। किस साधन को? जिससे तुम्हें मेरी संगति प्राप्त हो जाए। ये पकड़ लीजिएगा इस पॉइंट को। तो इसमें कौन सी विशेष बात है? ऐसा क्या विशेष आप मुझे दे रहे हैं? आप कह रहे हैं मैं दूंगा तुमको, तो ऐसा क्या विशेषता है इसमें? तो कह रहे हैं यत अन्य, यत मतलब था जो, जो मुझसे विपरीत रहने रहते उनके लिए। अन्य मतलब आप तो मेरे को मेरे भक्त हो, और अन्य मतलब जो मेरे विपरीत चल रहे हैं, भक्ति नहीं कर रहे हैं, मतलब आध्यात्मवादी भी हो सकते हैं लेकिन भगवान से विपरीत हैं, योगी हैं, कर्मी, योगी है, ज्ञानी है, वो भगवान के भक्ति नहीं प्राप्त कर, भक्त नहीं होते हैं, तो उनके लिए दुर्वापम, आप आप्त प्राप्त होना, और दुर्वापम मतलब दुष्प्राप्य, नहीं मिलता, बहुत कठिन होता है। आपको अगर याद हो तो उद्धव जी बोल रहे थे, शिशुपाल चेदिराज उस सिद्धि को प्राप्त कर गया जिसको सम्यक योगे ना, सम, है ना ये शब्द था, सम्यक योग के द्वारा संस्पृहयंती सम्यक, ऐसे करके श्लोक है ना, ताम ताम संस्पृहयंती, ऐसे करके श्लोक था कि योग के द्वारा, योग के अच्छे से अनुष्ठान के द्वारा इसकी केवल स्पृहा करते हैं, उस सिद्धि को, भगवत सायुज्य को प्राप्त नहीं कर पाते, वो केवल भगवान के संबंध से, संबंध होने से शिशुपाल चेदिराजी प्राप्त करे। क्या संबंध था? ये कृष्ण, ये बहुत खराब आदमी है, और ये तो बड़ी शुद्ध हिंदी हो गई जब से वो तुतला तुतला के बोलता है थाला, <laughs> मतलब ये वो कृष्ण को तुतला तुतला के गाली ही देता था। तो एक आश्चर्य हो जाएगा, अरे भाई गाली देने वाला भगवान की प्राप्ति करके कैसे कर गया। अब मान लो कोई सामने ग्लास में अमृत भरा हो, करे तुम हमको जहर क्यों पिला रहे हो, और उसको पिलाया जाए या वो पिए, गाली दे दे कर भी पिए, तब भी क्या होगा उसके संग? मान लो कोई कहे कि ये ये अमृत क्यों पिला रहे हो मुझे, ये अमृत हमको बिल्कुल खराब लगता है, और पिए जाए पिए जाए, हाँ फिर
उसको भी अमृत तत्व प्राप्त होगा।
अमृत प्रदान करेगा। तो एक शब्द भक्त ने आज हमने सुना, बड़ा सुंदर है, कह रहे हैं कृष्ण ये पदार्थ ही ऐसा है। <laughs> भाई वाह, बड़ा अच्छा शब्द है भाई। कृष्ण ऐसा पदार्थ है, यानी कृष्ण का नाम, रूप, गुण, लीला आदि जो कुछ भी, इसका कैसे भी सेवन करे वो अमृतत्व को प्राप्त होगा, और हुआ भी। लेकिन जिनका संबंध भगवान से है ही नहीं, उनके लिए तो फिर बहुत कठिनाई। और यहाँ तो इन्होंने बड़ी प्रेम से भजन किया है। मैं श्लोक को दिखाता हूँ, समझाऊंगा फिर से। श्री भगवान उवाच, श्री भगवान ने कहा, वेदा अहम, मैं जानता हूँ। क्या जानते हैं? तो अंतर मनसी इप्सितम, अंतर अंदर तुम्हारे अंदर बैठा, अंदर स्थित होकर के तुम्हारे मन में जो इच्छा थी उसको जान, इच्छा है उसको जानता हूँ, इच्छा थी जो जानता हूँ, ते मर तुम्हारी। ददामी, जानते हैं तो क्या करें? यत ददामी, जिसको मैं दूंगा, और तद दुर्वाप मन्ये, सॉरी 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 तद ददामी, उसको मैं दूंगा, यत दुर्वाप मन्य, जिस जो कि अन्यों के द्वारा, जो कि भगवान के भक्त नहीं है उनके लिए प्राप्त करना दुर्वाप है, मतलब अशक्य है, असंभव है, वो कर ही नहीं सकते। बेसिकली जो दूसरों के लिए असंभव है मैं तुम्हारे लिए संभव कर रहा हूँ, ये भगवान कहना चाहते हैं। भाई देखिए, समझने का प्रयास कीजिए, आप और मैं अपनी समझ, सम, समझावट से कह रहे हैं कि ये चीज़ कठिन है, अग्रीड? जैसे यहाँ बच्चे सामने बैठे हैं और बच्चे कहें कि ये, ये, ये मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम डिफ़िकल्ट है, है ना? तो वो आप लोगों के लिए तो डिफ़िकल्ट नहीं है ना, लेकिन अगर आप कुछ सोच रहे हैं कि ये चीज़ डिफ़िकल्ट है तो बच्चों के लिए वो कितना डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो आप समझ गए, भगवान कह रहे हैं दुर्वाप अन्य, मतलब भगवान अपने रेफरेंस फ्रेम से बोल रहे हैं, अपने दृष्टिकोण से बोल रहे हैं कि ये चीज़ उनकी संगति की प्राप्ति, पार्षदत्व बनना कठिन है, बहुत कठिन है, मतलब कि असंभव है, बन ही नहीं सकते, बिना भक्ति के कोई भगवान का पार्षद बन ही नहीं सकता। कब इच्छा किया? मानो अगर वह है, पूछते हैं, वसु पूछते हैं मानो, तो कह रहे हैं सत्रे पुरा, पूर्व, पूरे पूर्व जन्म में, पूरा का मतलब इस जीवन में तो मैं देख नहीं रहा हूं कि कोई वसुओं के संग मैं, मैं वसु बना हूं या वसुओं के संग बैठ कर कोई यज्ञ किया हूं, तो कह रहे सत्रे एक यज्ञ किया गया था, विश्व सृजाम वसु नाम, विश्व की सृष्टि की शक्ति प्राप्त करने के लिए वसुओं के द्वारा एक सत्र हुआ था। सत्र का मतलब तो होता है जो बहुत लंबे समय तक किया जाता है। जैसे श्रीमद् भागवतम का भी ये सत्र चल रहा है, आप जानते हैं, सूत, सूत गोस्वामी जी बोल रहे हैं, शौनकादि ऋषि सुन रहे हैं, तो ये सत्र बहुत लंबे समय का था, एक हजार साल का था। तो उन्होंने सृष्टि कर, उन्होंने सत्र किस लिए चला रखा था? विश्व की सृष्टि के लिए। लेकिन आपने क्या किया? मत सिद्धि कामेना, आप मेरी संगति प्राप्त करने की सिद्धि चाहते थे। कौन? तो कह रहे हैं वसो, नॉट उद्धव, वसु। वसु के रूप में आप इच्छा, इच्छा कर रहे थे। त्वया इष्ट, तो मैं इच्छा कर रहा था तो केवल इच्छा मात्र से आप उसको पूर्ण कर रहे हैं। कहते नहीं, त्वया तुम्हारे द्वारा इष्ट मैं आराधित भी हुआ था। तो एक बात इंपॉर्टेंट है कि देखिए, केवल इच्छा से काम नहीं चलेगा। हम कहें भगवान के पार्षद बनना चाहते हैं, कर कह रहे अभी बस दो मिनट रुकिए, पान खा के आ रहा हूँ, तो अब ऐसे कैसे पार्षद बनोगे तुम? और तुम्हारी चाय भी नहीं छूट रही है अगर, तो कैसे पार्षद बनोगे? भगवान का <laughs> समझ गए ना? अगर ऐस, मैं बत-, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात याद आ रही, उत्कंठा नहीं होगी तो वैकुंठ का विमान सामने होगा तब भी नहीं घुसेंगे। अरे प्रभु जी क्या बात बोल रहे, बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं, हम बता रहे हैं, इस प्रसिद्ध बात है, लोगों ने आंखों से देखा है इस बात को, आप जानते हैं। तुकाराम जी महान भक्त हुए और उनको लेने के लिए वैकुंठ का पार्षद आया, वैकुंठ का विमान आया, लोग देख रहे हैं कि वैकुंठ का विमान आया, तो उनकी पत्नी जिंदगी भर उनको परेशान करी, यद्यपि वो परेशान हुए नहीं, तो बोले कि तुम भी, तुमने मेरी बड़ी सहायता करी है <laughs> to become detach from household life.
गृहस्थी से विरक्त होने तुमने बड़ी सहायता करी, इसलिए आज मुझे वैकुंठ की प्राप्ति हुई है। <laughs> तो कहे तुम भी चलो। कहती नहीं, मेरी भैंस मंगला का ध्यान कौन रखेगा? तो ये देख रहे हैं कि वैकुंठ से विमान आए भी और आपको बिल्कुल खुला टिकट हो कि भाई ना सोलह माला करना ना कुछ करना, लेकिन उत्कंठा नहीं होगी तो यही घर में फंसे रहेंगे। ये स्थिति है। तो हम इसे बातें क्यों कह रहे थे? हाँ, तो इच्छा होनी चाहिए और इच्छा का लक्षण यह है कि आप भगवान की आराधना करेंगे। Is it okay? जैसे महाराज समझाते थे ना, श्रद्धा का लक्षण क्या है? श्रद्धा का लक्षण यह है कि व्यक्ति भक्ति करेगा। तो इच्छा का लक्षण यह है कि अगर उसे बताया जाएगा कि ये साधन है तो वो करेगा। और इस पे एक और मैं आपको बात बोलूंगा आठवें स्कंद से ही, जिसकी बिल्कुल बिल्कुल यही बात, इसी तरह की बात, ये तो नहीं कह सकता, इसी तरह की बात माता अदिति के सामने भगवान विष्णु प्रकट हुए हैं। कृष्ण विष्णु एक ही बात तो कह रहे हैं, वहां क्या बोल रहे हैं देखिए। उन्होंने पयोव्रत किया था बारह दिन का और भगवान विष्णु सामने प्रकट हुए तो उन्होंने कहा, भगवान ने कहा, मम अर्चनम न गंतुम अन्यथा, मेरा अर्चन, मेरी उपासना अन्यथा अर्थात व्यर्थ नहीं जा सकती। फिर उसके बाद बड़ी सुंदर बात कहते हैं, तो जब अर्चन आपका व्यर्थ जा नहीं सकता तो सबको आपकी प्राप्ति क्यों नहीं होती है? तो कह रहे हैं श्रद्धानुसारेण फल हेतुकत्वात्, श्रद्धा के अनुसार, उपासक की श्रद्धा के अनुसार वह फल का हेतु बनती है, वो उपासना फल का हेतु बनती है। समझ में आ रहा है? अब यहाँ प्रैक्टिकल समझ रहे हैं ना मैं श्लोक क्यों कोट कर रहा हूं? क्योंकि उन इन विशेष वसु की इच्छा थी, इनका नाम नहीं रख रहे, वसु थे, उन वसुओं में से कोई एक वसु थे, उनकी विश्व सृष्टि में कोई रुचि नहीं थी। वो वसु एकमात्र केवल भगवान की इच्छा, मैंने भगवान के पार्षद बनना चाहते थे, तो उस प्रकार से उन्हें आराधना करी, तो भगवान ने व्यवस्था करी कि उनकी वो इच्छा पूर्ण हो जाए। तो अगर किसी के मन में आ रहा है कि मेरी भक्ति में प्रगति हो नहीं रही है, अगर मान लो मन में डाउट आ रहा है, तो उसका कारण केवल यही है कि हम भक्ति में प्रगति चाहते नहीं है। अगर आप भक्ति में प्रगति चाहते हैं तो भक्ति में प्रगति ही होगी, क्योंकि भगवान का अर्चन अन्यथा जा ही नहीं सकता है। और क्लियर समझिए, श्रद्धानुसारेण अर्थात इच्छानुसारेण, कोई धन चाहता है तो धन मिलता है, कोई किसी भगवान का पूजा व्यर्थ जा ही नहीं सकती है। कान खोल के सुन लीजिए, ये मत सोचिएगा कि आप हम भजन कर रहे हैं तो हमें देख क्यों नहीं रहे हैं, क्योंकि आप चाहते ही नहीं है। Is that okay? और भगवान जबरदस्ती नहीं देते हैं, इन द सेंस कि मान लीजिए किसी को स्वर्ग ना जाना हो तो नहीं तुमने भजन किया है तुम्हें स्वर्ग जाना ही पड़ेगा। आप कहेंगे मैं यहाँ टाइम क्यों बर्बाद कर रहा हूँ? Is it not? आप सुन चुके हैं कि गीता के पांच श्लोकों को पढ़ा था उसने अठारहवें अध्याय के, तो उसकी इच्छा थी इसलिए स्वर्ग मिला।
Is that okay? लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि भगवान आप, आप अन्न और मतलब वो भी नहीं देंगे, तो योगक्षेम वहन करते ही हैं। लेकिन अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात है, चलिए थोड़ा गीता भी दो मिनट में पढ़ लेते हैं। अनन्यास चिंतयन्तु माम ये जनाः पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्। जो अनन्य भाव से मेरा चिंतन करते हैं तो उनके योगक्षेम का मैं वहन करता हूं। तो यहाँ पे क्या ये श्लोक अप्लाई होता हुआ दिख रहा है आपको? योग मतलब जो उनके पास नहीं था वो ला के देता हूं, अर्थात तो जो सिद्धि नहीं थी वो ला के देता हूं। तो आप देख रहे हैं कि वसु के रूप में उनके पास क्या सिद्धि नहीं थी? भगवान के पार्षद बनने की सिद्धि नहीं थी। तो भगवान स्वयं ही ला के दिए कि नहीं? सारी व्यवस्था भगवान करें कि नहीं करें? और जब पार्षद बन जाएंगे तो पार्षद बने रहो, तो वो तो खैर कोई कठिनाई है नहीं। तो ये सब श्लोक है, इसको हम कल भी चर्चा करेंगे, आप लोग पढ़, पढ़ के आइएगा तो अच्छा लगेगा। हमको बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि मुझे प्रैक्टिकल श्लोक के द्वारा दिख रहा है कि हम सभी को भगवान का पार्षद बनने की सिद्धि प्राप्त होगी। एक बात मैं थोड़ा सा क्वालिफाई करना चाहता हूँ, वो जो मैं बात कर रहा था भक्तों को देने की, वो केवल धन के अर्थ में नहीं दे रहा था। It's not only about money, it's about your time. Most precious thing is the time. अपना समय हम लोग अपने परिवार में दे रहे हैं, दें अच्छी बात है, लेकिन वो परिवार कृष्ण भावना भावित होना चाहिए तब तो अच्छी बात है, और नहीं तो क्या मिल रहा है उससे हमको। अब ये है स्टैंडर्ड, बाकी उसको आप जितना अप्लाई करना चाहे देश काल परिस्थिति के हिसाब से वो कर लीजिएगा। कुछ कुछ थोड़ा देर भी देखना देना होता है तो थोड़ा दे दीजिए, लेकिन भगवान की भक्ति करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you all and please I still beg forgiveness अगर मैंने कुछ ऐसा बोल दिया हो कि कुछ कठोर लग गया हो तो ये उद्देश्य नहीं था। प्लीज़ ये भागवत बोलते समय हम प्लान करके सब कुछ नहीं बोलते, just sometimes it comes and I speak it out and take it in a positive spirit and just see if there some questions. हाँ प्रभु जी, फील तो नहीं होता है कि प्रेम है। अच्छा एक चीज़ बताइए, जिंदगी में आप कभी किसी से बोले I love you, not in romantic sense, या चलिए निशा माता जी, आप अपने बच्चों से कितना किलो प्रेम करती हैं? अच्छा, किलो नहीं होता है। अच्छा कितना लीटर? लीटर नहीं। कितना मीटर? हाँ तो फिर तो प्रेम को तोला कैसे जाए? तो <laughs> कह रहे हो, अच्छा ये जो भक्त कह रहे हैं कि इनको प्रेम फील नहीं होता है, लेकिन आपके पिताजी को फील होता है। इनके पिताजी को बहुत दिक्कत हो रही है कि बहुत ज़्यादा भक्ति कर रही बच्ची। अमेजिंग है कि आपको नहीं हो रहा है कि पिताजी को आपको फील होने लग गया है कि नहीं, तो ये एक दिक्कत है। कह रहे हैं गुस्सा और, और वो सब फील होता है। नहीं, देखिए गुस्सा फील होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्रेम फील नहीं होता है। तो फिर क्यों क्लास में आ रही? एक दिन ये मैसेज करें कि घर में बहुत झगड़ा हो रहा है और हम, हम नहीं आ पाएंगे, उसमें जूम पे नहीं आएंगे, फिर आ गई जूम पे, जा ही नहीं पा रही हैं, तो ये प्रेम नहीं है। प्लीज़ सुनिए, दिस टेस्ट फॉर, आपको आप लोग समझने का प्रयास कीजिए। प्रारंभ में पता है कि हम लोग, हम लोग किस चीज़ में आसक्ति होती है? भगवान की सेवा में। और आसक्ति के स्तर पे हमने सुना था, it may be wrong little bit, but आसक्ति के स्तर पे आपको भगवान से प्रेम होने लगता है।
उससे पहले तक कथा में, कथा से मेरा मतलब सेवा में रुचि होती है। क्या नाम में कभी अच्छा नहीं लगा आपको? नाम में टेस्ट होता है, कथा में टेस्ट होता है, तो ये टेस्ट मीन्स लव। अगर प्रेम नहीं होगा तो टेस्ट नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। प्रेम है और वो फील होता है टेस्ट के रूप में। मैं मैं नाम ले लेता हूँ, जब गुणगान कर रहे हैं तो क्या दिक्कत है, हम हमारे बड़ा हमें गर्व से कहते हैं, हमारे वो अंडर में थे एक समय में ब्रह्मचारी, मतलब अब तो हम आश्रम से हट गए, तो वो क्या नाम है, Dasharathi Swarup Prabhu is every day chanting 128 rounds. वो तो अपना प्रचार कभी करेंगे, लेकिन हमको मन कर रहा है वो बोलने का उनके बारे में। 128 राउंड्स एवरी डे, रोज 128 माला करते हैं, बोल बोल के करते हैं। रात में 1 बजे उठ जाते हैं, उसके बाद 50 माला उनका गुरु पूजा तक हो जाता है, उसके बाद 12 बजे तक 64 माला, फिर उसके बाद अभी भी पूरा कर देते हैं। वो लिटरली अपने गुफा, मैं जानबूझ के वो गुफा दिया भी, हमने कहा <laughs> मैं ये मेरा भाग्य, ये सी तो मेरा भाग्य है, जिस गुफा को मैं दिया था उसमें रह रहे, वो <laughs> छोटा सा रूम था, उसी में रह के भजन कर रहे हैं। I am just so happy. तो कहना प्रभु जी बहुत अच्छा लगता है। तो उनसे पूछो कि भाई, मैंने कहा कुछ चाहिए, कहते कृपा चाहिए। आए <laughs> इसकी भी वही हालत, <laughs> ये भी कृपा मांग रहा है। हमने कृपा की तो फैक्ट्री आप खोल ली है ऑलरेडी। अब जो आदमी 2 लाख नाम जाप कर रहा है उसको और कृपा चाहिए, कहते नहीं मुझे 3 लाख करना। हमने कहा भगवान करे आपको 48 घंटे भगवान दे दें प्रतिदिन, हो जाए आपका। लेकिन this is how it is there. ISKCON में भी ऐसे भक्त हैं, कह के भजनानंदी नहीं होते हैं, हम बड़े गर्व से कह रहे हैं कि और हमारे मित्र हैं, उनका दर्शन, मैं वो मेरा दर्शन किए मेरा भाग्य है। This is very very nice. आपको पता नहीं चलेगा कौन व्यक्ति कहाँ है। आप बता रहा हूँ कौन है। गुरु पूजा जाते हैं आप लोग, जानते हैं ना उनको, जो फूल बांटते हैं वो है। पता नहीं चलेगा कितना सिंपल डिवोटी क्या क्या कर रहा है। जो प्रभु बांटते हैं रोज देखेंगे आप। हमने कहा जो फूल बांट रहा है, मजाक कर रहा था उन्होंने, मैंने कहा फूल बांट रहे हो तो थोड़ा नाम रुचि भी बांट दो भाई, थोड़ा तुम भी लो, लो 1 लाख तुम कर लो, <laughs> 50,000 तुम कर लो। It's like that. Such simple devotees, such simple devotees. मैं कुछ और बात भी बोलूँगा। एक बात मैंने पूछी थी आज मुकुंद दत्त प्रभु को, प्रभुपाद जी के शिष्य के, महा-, महाप्रभु कह रहे हैं कि भाई ना धनम ना जन्म ना सुंदरी ना कविता, स्कॉलरशिप भी नहीं चाहिए, लेकिन हम देख रहे हैं कि भाई महाप्रभु स्वयं भागवत के एक श्लोक को 61 तरह से समझा रहे हैं, तो स्कॉलर तो हो गए ना। तो उन्हें बड़ा सुंदर तरह से बताया, उन्होंने कहा देखिए भक्ति में हम कर्म और ज्ञान को स्वीकार नहीं करते हैं, लेकिन दिव्य कर्म और दिव्य ज्ञान के अलावा भक्ति में है क्या? क्या ये दिव्य कर्म नहीं है भागवतम सुन रहे हैं? दिव्य कर्म, ट्रांसेंडेंटल कर्म नहीं, क्या एक्शन नहीं हो रहा है यहाँ पे? क्या दिव्य ज्ञान नहीं प्राप्त हो रहा आपको? हो रहा है। फिर उन्होंने बहुत सुंदर बात बताई। फिर मैंने पूछा प्रभु जी लेकिन रूप गोस्वामी जी हैं, Srila Prabhupada हैं और अन्य आचार्य हैं, वह भी तो शास्त्र को बता रहे हैं, समझा रहे हैं, तो कहते हैं आचार्य हैं तो वो बताएंगे ही, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं, आचार्य का कर्तव्य है कि वह शास्त्र का उपदेश दे, समझाएं, लेकिन यह अर्थ नहीं है कि सारे शुद्ध भक्त ऐसा ही करेंगे। What amazing answer. आप समझ पा रहे हैं? ऐसा नहीं है कि जो सारे शुद्ध भक्त हैं जिनको नाम में रुचि है, आचार्यों को नाम में रुचि है प्लस क्योंकि वो आचार्य हैं तो इसलिए शास्त्र को स्थापित भी करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे शुद्ध भक्त शास्त्र बोलेंगे ही।
शास्त्र का अर्थ उनके हृदय में पूरा प्रकाशित है, लेकिन जरूरी नहीं कि वो प्रचार करेंगे। तो बी वेरी केयरफुल, ऐसा नहीं कि आप हम, हम किसी बात का अपराध कर दें, अरे ये तो खाली फूल दे रहे हैं, अरे भैया we are fortunate to have flowers from such a devotee. It's not, don't, मैं, हमारा मन कर रहा था कि बता ही दें उनका नाम। लोग बुराई करते हैं ओपनली, तो हम क्या भलाई मतलब वर्णन गुणगान नहीं कर सकते। तो मैं, मैं ये सब क्यों बोल रहा था, उनको भी नहीं हो रहा है, उनको भी टेस्ट अनुभव हो रहा है। उनको कहो कि भगवान प्रेम प्राप्त हुआ आपको, ना ना ना, कृपा चाहिए, कृपा चाहिए। सारे ये सारे भक्त ना सब झूठ बोलते, झूठ तो नहीं, मतलब दे फील लाइक दिस कि भाई उनको तो कुछ कृपा नहीं मिली, कुछ नहीं कृपा, लाइक दिस। एक भक्त पूछ रहे भगवान के सामने जो है वो हंड्रेड परसेंट वसु है या फिर उद्धव जी और वसु दोनों हैं? उसको आप टीका में देख लेना, उसको मैं अब कल चर्चा करूंगा। दोनों व्यक्ति हैं, एक बात वो दोनों दो, उसे मतामत है, वो मैं समझाऊंगा आपको। भक्ति में प्रगति कर रहे हैं ये कैसे पता चलेगा? ये तो बड़ा स्पष्ट है, कई बार बताया जा चुका है। जगत से विरक्ति और भगवान में आसक्ति, या और स्पष्ट शब्दों में कहें कथा में आसक्ति। कथा में यह हम लोग हरिनाम चिंतामणि में सुन चुके हैं, एकमात्र आगे अग्रसर होने का तरीका क्या है, कितना हरिनाम में आसक्ति है, हरि कथा में आसक्ति है, यही दिखा रहा है कि व्यक्ति कितना प्रगति किया है। ठीक है, हम रुकते हैं, समय हो गया है। श्रीमद् भागवतम की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।